नमस्कार, मैं Amrendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, झारखंड में पंचायत चुनाव को लेकर तमाम तरीके की अफवाहें जो हैं वो चरम पर हैं। सरकार कब कराएगी, किस तरीके से कराएगी पंचायत चुनाव, और इसी के बीच स्थापना दिवस की जो तैयारियां राज्य में चल रही है, भगवान बिरसा की जयंती को लेकर सारी तैयारियां पूरी है। ऐसे में भगवान बिरसा के इस जन्मभूमि पर सरकार क्या इतनी शिथिल हो गई है कि उसे पंचायत चुनाव कराने को लेकर जो है बार-बार अपने बयान बदलने पड़ रहे हैं। सरकार, कांग्रेस ने कहा कि सरकार ने अपनी तरीके से अनुशंसा कर दी है और निर्णय चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग को लेना है, लेकिन दोस्तों ये सच्चाई नहीं है। सच्चाई क्या है, इसको लेकर पंचायती राज मंत्री ने पिछले दिनों जो बयान दिया उसमें उन्होंने कहा कि थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। एक बार पुनः उन्होंने जो है जनता को भ्रमित करने का काम किया है। पहले जिस तरीके से कहा गया था कि हर हाल में दिसंबर में चुनाव कराए जाएंगे, ये वक्तव्य जो है वो दिया गया था चुनाव आयोग की तरफ से। एसओपी भी जारी कर दिया गया था कि कितने लोग घूमेंगे, कैसे घूमेंगे, बूथ किस तरीके से निर्धारण होगा और अगर दिसंबर में चुनाव नहीं होता है तो आखिर चुनाव कब होगा। ये कुछ ऐसे सवाल थे जो लगातार उभर कर सामने आ रहे हैं और ऐसे में सरकार की तरफ से आधिकारिक रूप से अभी भी जो है कुछ नहीं कहा गया है। सरकार अपनी दुनिया में मस्त है, जनता बिल्कुल संशय की स्थिति में है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि क्या-क्या संभावनाएं बनती हैं। देखिए, अब जो ये कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं, आ, कल से आ, सेवा मिशन के तहत कार्यक्रम शुरू होगा। सरकार आ, जो है आपके द्वार कार्यक्रम पहुंचेंगी सरकार। सरकार की योजनाएं तो कितनी पहुंचती है ये आप सभी को पता है, गांवों तक, निचले स्तर तक। लेकिन पंचायती चुनाव को लेकर जो है एक बार फिर से संशय की स्थिति दिखने लगी है। यानी कि अभी आधिकारिक तौर पे कुछ कहा नहीं गया है, लेकिन संभवतः पंचायत चुनाव जो हैं अभी भी सरकार कह रही है कि निश्चित रूप से कराए जाएंगे। भाजपा कह रही है कि हम आंदोलन करेंगे, कांग्रेस कह रही है कि राज्य सरकार तैयार है, चुनाव आयोग को फैसला लेना है, राज्य निर्वाचन आयोग को फैसला लेना है। तो ये तमाम तरीके की चीजें चल रही है दोस्तों, लेकिन कहीं से भी कुछ रिजल्ट जो है बेहतर नहीं आ रहा है। आइए दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि क्या-क्या संभावनाएं हैं, कब हो सकते हैं। देखिए, अगर राज्य में ये जो सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चलेगा तो दूस-, संभवतः मुझे लगता है कि दिसंबर बीत जाएगा, फिर और दिसंबर तक ही एक्सटेंशन दिया गया तो फिर एक्सटेंशन भी देना पड़ेगा। हालांकि इस बार का एक्सटेंशन तो चुनावों तक दिया गया समितियों को, लेकिन ये समितियां पूरी तरीके से फेल साबित हुई हैं और वित्त आयोग की राशि जो है उसको खर्च नहीं कर पाई, तो हो सकता है कि चुनाव आगे भी टल जाए। लेकिन सरकार आधिकारिक रूप से इस पर कोई बयानबाजी अभी तक नहीं हुई है। जो भी फैसला आएगा दोस्तों हम जरूर आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड।